Hello dear friends, welcome to exam Guru ji. So आज हम आपके लिए नेक्स्ट मॉक टेस्ट लेके आए हैं। सो, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज की अपनी ये वीडियो। तो देखिए यहाँ पर जो फर्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, the binding material used in cement mortar is. Binding material जो आप यूज़ करते हैं सीमेंट मोटार में वो कौन सा होता है, यहाँ पर हमसे ये क्वेश्चन पूछा गया है। आपको पता है कि हमारे पास एक सीमेंट मोटार होता है, एक लाइम मोटार भी होता है, तो दोनों में जो बाइंडिंग मटेरियल होता है वो अलग-अलग होता है। कॉमन क्वेश्चन है, आपको पता है कि सीमेंट मोटार की जब भी हम बात करेंगे तो इसमें हमारा सीमेंट ही आप बाइंडिंग मोटार की तरह यूज करते हैं। लेकिन अगर आप लाइम मोटार की बात करेंगे तो उसमें लाइम जो होता है वो बाइंडिंग मटेरियल होता है लाइम मोटार में। एक हमारे पास होता है गेज मोटार। गेज मोटार जो होता है इसमें हमारा लाइम और सीमेंट दोनों ही क्या रहते हैं, बाइंडिंग मटेरियल रहते हैं। ये पॉइंट भी आप याद कर लीजिए क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछा गया तो, तो इस ये भी इम्पोर्टेंट हमारे हिसाब से हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, for floating body buoyant force act at the. Floating body जो होती है, जो बॉडी तैर रही होती है, उसके लिए जो बायोएंट फोर्स होती है वो एक्ट कहाँ पर एक्ट करती है, एट द डैश. तो फ्लोटिंग बॉडी के लिए जो बायोएंट फोर्स होती है वो सेंट्रोइड जो होती है डिस्प्लेस फ्लूइड वहाँ पर एक्ट करती है। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। सो, अगला क्वेश्चन देखिए, for tachometer the additive and multiplying constant are respectively. तो यहाँ पर आप एक ट्रिक भी यूज कर सकते हैं कि भाई एडिटिव एंड मल्टीप्लाई। देखिए मल्टीप्लाइंग के लिए यहाँ पे ट्रिक है मल्टीप्लाई बहुत ज़्यादा, multiply ten x, twenty x, thirty, hundred x, तो इस तरह से आप इसको ट्रिक के माध्यम से इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो मल्टीप्लाइंग मीन्स कि हंड्रेड एंड जो एडिटिव होता है वो शून्य शून्य, तो यहाँ पर हमारा आंसर एडिटिव एंड मल्टीप्लाइंग के लिए पूछा गया तो वन ही हमारा आंसर हो जाएगा। तो टैकोमीटर में जो एडिटिव कांस्टेंट होता है वो जीरो होता है एंड मल्टीप्लाई जो होता है वो हंड्रेड होता है। ये कॉमन चीज़ है, आपको ये पता होनी चाहिए। तो मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट जो होता है ये जो होता है ये होता है एफ ओवर आई, ये होता है मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट। अगर आप एडिटिव कांस्टेंट की बात करेंगे तो इसके लिए जो होता है वो होता है एफ प्लस डी। तो ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, the horizontal distance between two consecutive contour is term as. Horizontal distance जो होती है उसको आप हॉरिजॉन्टल इक्विवेलेंट ही बोलते हैं।
सो अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, maximum number of vehicle can be parked with. Maximum number of vehicle जो होते हैं वो पार्क की जाते हैं 90 डिग्री की पार्किंग, 90 डिग्री का जो एंगल होता है वहाँ पर, इट मीन्स कि परपेंडिकुलर पार्किंग हमारा आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, according to W H O and Indian standard for drinking water specification 1991 the maximum permissible limit जो होती है फ्लोराइड की वो कितनी होती है? फ्लोराइड की मैक्सिमम जो लिमिट होती है वो कितनी होती है? कॉमन क्वेश्चन है यहाँ पर। अगर आप डिजायरेबल लिमिट की बात करेंगे तो उसके लिए तो हमारा एक एम जी पर लीटर होता है, लेकिन जो मैक्सिमम की बात करेगा तो आप इसको आंसर लगा सकते हैं। ऑप्शन थर्ड हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एक न्यूमेरिकल की फॉर्म में क्वेश्चन पूछा गया है कि if the price of steel is, कितना प्राइस है अठहत्तर पचास पर टन, एक टन के लिए कितना है अठहत्तर पचास है। Then R C C work में then what is the total cost of the steel for hundred quintal के लिए, हंड्रेड क्विंटल के लिए कितना प्राइस होगा? कॉमन क्वेश्चन है। आपको पता है कि एक क्विंटल, यहाँ पे क्विंटल से पूछा गया हमसे कि क्विंटल हमें फाइंड आउट करना है कि हंड्रेड क्विंटल के लिए कितना प्राइस होगा, कितना कॉस्ट बनेगी। तो आपको पता है कि एक क्विंटल जो होता है वो सौ की जो किलो के बराबर होगा, सौ किलो के बराबर होगा। आपको यही पता है, कॉमन चीज़ है। तो हमसे हंड्रेड क्विंटल के बारे में पूछा गया है। हंड्रेड एक होता है सौ के बराबर, तो हंड्रेड इंटू सौ कितना हो गया, दस हज़ार के जी बन रहा है, दस हज़ार के जी, दस हज़ार के जी। तो जो सौ क्विंटल है वो दस हज़ार के जी के बराबर बन रहा है। तो हमारा एक टन जो होता है वो कितना होता है, एक हज़ार के जी के बराबर होता है, एक हज़ार के जी के बराबर होता है वन टन जो होता है। तो इट मीन्स कि दस हज़ार भाग एक हज़ार, तीन जीरो से तीन जीरो, इट मीन्स कि दस, ये जो है वो दस टन के बराबर बन रहा है। सौ क्विंटल जो है वो दस टन के बराबर बन रहा है। तो एक टन का जो प्राइस है वो अठहत्तर पचास है, तो अठहत्तर पचास into hundred quintal it means कि दस टन के बराबर है ये। तो हमारे पास ये आंसर आ जाएगा अठहत्तर पचास पाँच सौ, ये आंसर। तो ये फोर्थ बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर हमसे एक न्यूमेरिकल पूछ रहा है कि what is the total centre line length of the plane of an office room है हमारे पास, जिसका अंदर का डायमेंशन जो है दस पाँच, जो कि फिगर में यहाँ पे बताई गई है। Take the thickness of the wall is twenty centimetre.
सेंटर लाइन मेथड से हमसे पूछ रहा है कि भाई हमें टोटल लेंथ बतानी है, ये जो हमारे पास एक ऑफिस का रूम है टोटल लेंथ कितनी होगी इसकी। आपको पता है कि भाई, अ, सेंटर लाइन के अकॉर्डिंग ये मान के चलो कि हमारी यहाँ पर, चलो उतना नहीं आएगा समझ में आपको, तो ये जो मान के चलो आपका, अ, रूम है, तो ये, अ, दीवार है हमारी 20 सेंटीमीटर की बताई गई यहाँ पर 20 सेंटीमीटर, सभी चारों तरफ 20 सेंटीमीटर ही है। तो सेंटर लाइन के अकॉर्डिंग ये 20 सेंटीमीटर की दीवार जो है थिकनेस, इसका हमें हाफ करना होता है। सेंटर लाइन के अकॉर्डिंग आपको पता ही है <clears throat> हाफ करना पड़ता है। तो अगर आप ये वाली जो दीवार है हमारी, इसकी निकालेंगे सबसे पहले कि भाई इसकी लेंथ कितनी बन रही है। इसकी जो लेंथ है यहाँ पे 10, अंदर की 10 दी गई है, तो सेंटर लाइन के मेथड के अकॉर्डिंग यहाँ पर 10 सेंटीमीटर या इस साइड से भी 10 सेंटीमीटर, तो यहाँ पर हम इसको प्लस कर देंगे पॉइंट टेन, तो कितना बन रहा है 10.2। ऐसे ही यहाँ से यहाँ पर यहाँ से भी हमारी 10.2 बनेगी। अब हम इसकी निकालेंगे तो इसकी भी आपको पता है कि 5 दी गई है, तो सेंटर लाइन के अकॉर्डिंग पॉइंट दस यहाँ से पॉइंट दस यहाँ से, तो पाँच पॉइंट बीस हमारी मीटर में, सारी वाली मीटर में ही आएगी। इस साइड से होगी तो इस साइड से भी हमारी पाँच बीस ही निकलेगी। तो इन सभी को आपको प्लस कर देना है, 10.2 ये वाली, 10.2 ये वाली, प्लस प्लस 5.2 ये वाली, 5.2 ये वाली, सारी प्लस करने के बाद हमारे पास जो आंसर आएगा वो 30.80 मीटर आ जाएगा। ये इस कमरे की जो ऑफिस का रूम है इसकी टोटल लेंथ सेंटर लाइन के अकॉर्डिंग 30.80 मीटर बन रही है। तो यही हमारा इस न्यूमेरिकल के लिए आंसर हो जाएगा मीटर। अगला क्वेश्चन देखिए, identified, uh, identify the factor that, uh, will not affect the degree of soil compaction that can be achieved. So यहाँ पर हमारा आंसर ये हो जाएगा water content after compaction. Water content compaction के बाद कोई भी इफेक्ट नहीं प्रोवाइड करता है, यही हमारा गलत ऑप्शन होगा, क्योंकि वाटर कंटेंट के ऊपर हमारी कंपैक्शन जो होती है वो डिपेंड करती है, यानी कि ये फैक्टर जो है वाटर कंटेंट वाला ये इफेक्ट करता है कंपैक्शन के लिए। अगर आप वाटर कंटेंट कम रहेगा, सॉइल में वाटर कंटेंट कम है, तो हमारी जो सॉइल होती है वो स्टिफ हो जाती है। स्टिफ होने का मीनिंग ये है कि ये आपको बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस अगेंस्ट कंपैक्शन में प्रोवाइड करती है। कंपैक्शन करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत ही दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा वाटर कंटेंट कम है तो। अगर आप पानी, पानी को इंक्रीज़ करेंगे तो आपकी कंपैक्शन भी आपको पता है कि हायर ड्राई यूनिट आपको देखने को मिलता है। तो यही हमारा गलत ऑप्शन होगा।
अगला क्वेश्चन देखिए तो maximum diameter of reinforcement bar in R.C.C slab कितना है, डेढ़ सौ एम एम थिकनेस का हमने प्रोवाइड किया है, तो कितना डायमीटर होगा हमारी रेनफोर्समेंट बार का। तो हमारा आईएस कोड है, इसके अकॉर्डिंग इसने बोला है कि जो डायमीटर होता है भाई रेनफोर्समेंट की जो बार होती है वो should not exceed one fourth of the total thickness of the one fourth नहीं वन एट्थ भाई sorry one eighth of the total thickness of the slab, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो हमारे पास थिकनेस डेढ़ सौ एम एम दी गई है, तो हम क्या कर देंगे भाई, डेढ़ सौ का आठवां पार्ट हम निकालेंगे, तो कितना आंसर आएगा अट्ठारह पॉइंट पचहत्तर। तो भाई अब हमारा स्टील जो है उसमें ये वाला डायामीटर आता ही नहीं है, लेकिन अट्ठारह एम एम का डायामीटर जो है वो आता है, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। ये हम डायामीटर की स्टील प्रोवाइड करेंगे। ऑप्शन वन हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। एक मैं बात आपसे कहना चाहूँगा कि जब भी मैं अपने यूट्यूब चैनल पर कोई पोल ऐड करता हूँ तो उस पोल का जो कमेंट वाला सेक्शन होता है उस पर आप विजिट कीजिए, क्योंकि वहाँ पर मैंने उस क्वेश्चन का डिटेल में आंसर प्रोवाइड किया होता है। कई बार ऐसा होता है कि भाई हम सिर्फ आंसर ही लिख पाते हैं, तो कई बार जो ऑप्शन दिए होते हैं उन चारों ऑप्शन का भी आपको डिटेल में आंसर देखने को मिलता है। तो आपके लिए ही फ़ायदा है भाई, अगर आप डेली का दस क्वेश्चन भी हमारे चैनल से सीखे जा रहे हैं तो आपका ही नॉलेज बढ़ेगा, तो वो आपके लिए बेनिफिशरी है। अगर आप वीडियो ज़्यादा आपको टाइम नहीं लगता है तो जो मैं आपको वो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूँ तो वो ही आप देख सकते हैं, क्योंकि वहाँ से भी आपका नॉलेज बढ़ेगा। तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, द ड्यूटी ऑफ क्रॉप कितनी है, चार सौ बत्तीस hectare per cubic, and the base period कितना है क्रॉप का, हंड्रेड डे है। तो delta of the crop will be, delta हमें फाइंड आउट करना है कि भाई डेल्टा जो होगा वो क्या होगा, डेल्टा क्या होगा। तो डेल्टा जो होता है वो होता है आठ पॉइंट चौंसठ इंटू बेस पीरियड ओवर जो हमारे पास ड्यूटी दी गई है। तो ये होता है डेल्टा को फाइंड आउट करने का फॉर्मूला। अगर हमें ड्यूटी फाइंड आउट करनी होती है तो डी इज इक्वल टू होता है आठ पॉइंट चौंसठ into base period over delta. तो इस तरह से आप कोई भी चीज़ आप, अगर आपसे पूछे तो आप फाइंड आउट कर सकते हैं। हमसे तो डेल्टा पूछा, अभी हम डेल्टा को फाइंड आउट करेंगे। तो डेल्टा ये इज इक्वल टू हमारे पास आठ पॉइंट चौंसठ, तो ये कॉमन वैल्यू है। बेस पीरियड क्या दिया गया है, हंड्रेड दिनों का दिया गया है, सौ दिन का दिया गया है। ओवर हमारे पास जो डी, डी ड्यूटी दी गई है वो चार सौ बत्तीस की दी गई है।
तो भाई आप इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। तो फाइंड आउट करने के बाद हमारे पास जो डेल्टा आ रहा है वो आ रहा है दो मीटर का। अगर यहाँ पर तो वैल्यू ऐसे सेंटीमीटर में दी गई है तो हम इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे, दो मीटर दो सौ सेंटीमीटर। ऑप्शन सेकंड हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर। सो, अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है यहाँ पर, इन वर्सनेट मेथड यानी कि hardness test in the water is titrated against E D T A salt solution using urochrome black T as indicator solution. Here is the end of the titration, the colour changes from. Colour कहाँ से कहाँ तक चेंज होता है भाई? जब भी आप हार्डनेस टेस्ट की बात करते हैं तो इसको दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। हार्डनेस जो होता है ये पानी के ऊपर किया जाता है, तो दो पार्ट में इसको डिवाइड किया गया है। एक होती है कार्बोनेट हार्डनेस, दूसरी होती है non carbonate hardness. Total hardness जो होती है वो होती है carbonate hardness plus non carbonate hardness. यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन जो है आपसे पूछा गया है। तो हार्डनेस जो होती है पानी में वो can be determined by the determination of amount of calcium and magnesium ion जो प्रेजेंट होते हैं पानी में बाय फिल्ट्रेशन। फिल्ट्रेशन के द्वारा भाई आपको कैल्शियम एंड मैग्नीशियम का जो आयन प्रेजेंट होते हैं पानी में उसका पता लगाना होता है। तो यही इस क्वेश्चन में पूछा गया था कि भाई जो कलर चेंज होता है वो कौन से कौन में होता है, तो वाइन रेड टू ब्लू में चेंज हो जाता है, ब्लू में चेंज होता है। ऑप्शन वन हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, what is the standard value used for measuring lead and lift in earth estimation. Lead and lift जो होती है एस्टिमेशन वर्क में, अर्थ वर्क में, उसकी स्टैंडर्ड वैल्यू कितनी होती है? तो लेड क्या होता है इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो लेड जो होता है it is the average horizontal distance between the centre of the excavation to the centre of deposition. Lead वही होता है। लिफ्ट जो होती है it is the average height through which the earth has to be lifted from the source to the place of spreading, उसको आप लिफ्ट बोलते हैं। तो लेड एंड लिफ्ट जो होता है, लेड जो होता है वो थर्टी मीटर का होता है एंड जो लिफ्ट जो होती है वो एक पॉइंट पाँच मीटर की होती है। Thirty one point five two option यहाँ पर आंसर हमारा हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, in surveyor compass the card is graduated in quadrantal system is. Surveyor compass जो होता है, जो कार्ड होता है वो ग्रेजुएटेड होता है इन द क्वाड्रेंटल सिस्टम में, वो कहाँ से कहाँ तक होता है। जो सर्वेयर कंपास होता है उसको आप यूज कर सकते हैं ट्राईपोड के ऊपर, आपको ट्राईपोड इसके लिए नेसेसरी होता है, आपको यूज करना ही पड़ता है। तो भाई इसमें जो सर्वेयर कंपास जो होता है, जो कार्ड होता है वो ईस्ट से लेकर वेस्ट तक ख़त्म होता है, ईस्ट से शुरू होता है वेस्ट पर ख़त्म हो जाता है। ये पॉइंट भी आपको पता होना चाहिए। एंड सर्वेयर कंपास जो होता है उसमें सिर्फ आपको क्वाड्रेंटल बेयरिंग सिस्टम ही देखने को मिलता है, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पर हमारे पास एंगल दिए गए हैं, तो सर्वेयर कंपास जो होता है इसमें जो एंगल आप मेजर कर सकते हैं तो वो जीरो से नाइन्टी डिग्री का एंगल होता है। तो रेंज ऑफ एंगल यहाँ पर फ्रॉम जीरो टू नाइन्टी वन हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगर हम यहाँ पे और भी कुछ पॉइंट की बात करेंगे सर्वेयर कंपास के लिए, तो जो डायमीटर आप यूज करते हैं कंपास के लिए वो डेढ़ सौ एम एम का डायमीटर होता है। डायमीटर ऑफ कंपास इज डेढ़ सौ एम एम। अगर हम इसमें लीस्ट काउंट की बात करेंगे सर्वेयर कंपास के लिए तो वो पंद्रह मिनट का होता है। सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, देख लीजिए भाई। अगला क्वेश्चन देखिए, dissolve oxygen sag curve manifest. Dissolve oxygen sag curve जो होता है मैनिफेस्ट, तो कौन सा होता है? सो वो होता है dissolve oxygen defect. Option second हमारा इस क्वेश्चन में आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, for ten percent error in the estimation of means rainfall and for coefficient of variation of the rainfall is equal to thirty, find the number of optimal station N. हमें एन फाइंड आउट करना है कि भाई एन क्या होगा, नंबर ऑफ ऑप्टिमल स्टेशन हमें फाइंड आउट करना है। तो एन जो होता है वो होता है सी वी ओवर ई का स्क्वायर। अब सी वी तो हमारे पास गिवन है, ये देखिए सी वी थर्टी है, ई जो होता है ये एरर होता है, टेन परसेंट हमारे पास एरर दिया गया है। तो फाइंड आउट आप वैल्यू पुटअप कर सकते हैं थर्टी ओवर टेन का स्क्वायर, आप इसको फाइंड आउट कीजिए, हमारे पास नाइन एन की वैल्यू आ जाएगी, ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखिए, the force which meet at one point, the force that meet one point but their line of action do not lies on the same plane are known as, तो वो होती है नॉन कॉपलर कॉन्करेंट फोर्सेस।
अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। नेक्स्ट देखिए, solvent commonly use for oil paint के लिए कौन सा सॉल्वेंट आप यूज करते हैं ऑयल पेंट के लिए? तो वो होता है टर्पेटाइन। सॉल्वेंट जो आप यूज करेंगे, सॉल्वेंट को आप थिनर भी बोल सकते हैं, thinner also known as thinner. तो थिनर या फिर सॉल्वेंट, एक तो टर्पेटाइन ऑयल होता है, एक वाइट स्पिरिट होता है, एक नफ्था भी होता है एंड एक पेट्रोलियम भी होता है एंड एक बेंजाइन भी होता है। तो ये हमारे पास सॉल्वेंट होते हैं, लिख लीजिए भाई, वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको पता होने ज़रूरी है। अगला देखिए यहाँ पे a venturimeter is device which is used for extensively for measuring flow rate of the fluid. Which of the following is the working principle of the venturimeter? तो वर्किंग प्रिंसिपल जो होता है वेंचुरीमीटर का वो होता है हमारे पास Bernoulli's equation. Bernoulli's equation is the correct answer हो जाएगा। बर्नौलीज इक्वेशन जो होती है आपको पता ही है <clears throat> कि इसको आप आल्सो नाउन भी बोल सकते हैं, conservation of energy principle, conservation of energy principle. तो ये इसका आल्सो एक और नाम है। तो वेंचुरीमीटर जो होता है हमारे पास ये रेट ऑफ फ्लो या फिर डिस्चार्ज को मेजर करता है, लेकिन पाइप में जो डिस्चार्ज होता है, तो ये इम्पोर्टेंट है। बर्नौलीज इक्वेशन भी इम्पोर्टेंट है। इसमें जो फ्लूइड होता है हमारा आइडल होता है, स्टीडी होता है जो फ्लो होता है, एंड फ्लो इनकम्प्रेसिबल होना चाहिए, एंड जो फ्लो होता है वो इरेगुलर भी होना चाहिए, एंड फ्लूइड जो होता है वो तो आइडल आपको पता है कि इसमें विस्कोसिटी जीरो ही होनी चाहिए। अब अगला देखिए यहाँ पे rubber is an example of plastic material, ductile, elastic या फिर ब्रिटल। किसका उदाहरण होता है जो रबड़ होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सो रबड़ जो होता है वो इलास्टिक मटेरियल का एग्जाम्पल होता है। इलास्टिक मटेरियल वो होता है जब भी कोई आप एक्सटर्नल फोर्स लगाते हैं तो उसकी शेप चेंज हो जाएगी। अगर आप उस एक्सटर्नल फोर्स को हटा लेते हैं तो वो वापस अपनी उसी शेप में आ जाता है। उसको आप इलास्टिक मटेरियल की कैटेगरी में रखते हैं। तो रबड़ भी आपको पता है कि आप जितना खींचेंगे उसको, यानी कि एक्सटर्नल फोर्स लगा रहे हैं तो आप उस फोर्स को छोड़ देंगे तो वो वापस वैसे ही अपनी शेप में आ जाता है। तो वो इलास्टिक मटेरियल होता है। इलास्टिक मटेरियल जो होता है वो ऑलवेज इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसके? स्ट्रेन ऑफ द मटेरियल के। स्ट्रेन ऑफ द मटेरियल के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो ये भी हमारे हिसाब से इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगला क्वेश्चन देखिए, freshly cut surface of timber should exhibit, freshly cut surface जो होता है टिम्बर का should exhibit hardness and should shine, ये होता है उसके अंदर। भाई जो अच्छा वाला टिम्बर होता है उसके कुछ ना कुछ पॉइंट तो होने ही ज़रूरी हैं, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। उसके पास एक अच्छा कलर भी होना चाहिए, डिफेक्ट जो होते हैं वो, वो फ्री फ्रॉम डिफेक्ट होना चाहिए। हमारे पास उसकी ड्यूरेबिलिटी जो है वो भी काफ़ी अच्छी होनी चाहिए, तभी हम उसको अच्छा टिम्बर मान सकते हैं। उसके पास इलास्टिसिटी भी होनी चाहिए। इलास्टिसिटी आपको पता है, मैंने अभी पीछे क्वेश्चन में बताया कि क्या होती है। जब भी आप टिम्बर के ऊपर कोई भाई लोड लगा सकते हैं तो वो जल्दी जो है अपनी शेप में वापस आ जाए, इलास्टिसिटी होनी ज़रूरी है। मैकेनिकल बियर जो होता है उसको भी सहन कर सके भाई, शेप जो होती है वो भी अच्छी होनी चाहिए उसकी, एंड स्मेल जो होती है वो भी इनकी स्वीट स्मेल होनी चाहिए, स्वीट स्मेल जो है वो होनी ज़रूरी है उसके अंदर। तो ये सारी क्वालिटी जो होती है वो टिम्बर में होना ज़रूरी है। अगला क्वेश्चन देखिए, chain survey using chain, in chain surveying using chain या फिर tape, the sag due to its self weight, sag जो आ रही है due to its self weight takes the form of catenary while applying sag correction the catenary is approximately as. Catenary जो होती है वो क्या होती है? तो सैग करेक्शन जो होती है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है जो आप पुल अप्लाई करते हैं। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए सैग करेक्शन जो होती है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है जो आप पुल अप्लाई कर रहे हैं उसके। यहाँ से भी क्वेश्चन आपका बन सकता है। एंड हमारी जो सैग करेक्शन होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके? Square of the weight of the tape के, वेट ऑफ द टेप के स्क्वायर होती है। इनवर्स डायरेक्टली एंड इनवर्सली किसके लिए होती है, ये दोनों पॉइंट हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। एंड जब भी आप सैग करेक्शन जो कंटेनरी के लिए अप्लाई करते हैं तो वो अप्रोक्सीमेटली पैराबोलिक बनता है, पैराबोलिक होता है, इसलिए थर्ड हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा।
अब अगला क्वेश्चन देखिए, एक clay soil has field capacity कितनी है, 35% है एंड परमानेंट बिल्डिंग पॉइंट कितना है, 20% है। If the specific weight of soil is 12.75 kilo newton per cubic metre, the available holding capacity कितनी, 0.80 metre depth of soil constituting the root zone depth of the crop is. Root zone depth of the crop ये हमें फाइंड आउट करना है। हमें क्या फाइंड आउट करना है, डेप्थ डी डब्ल्यू, ये फाइंड आउट करना है हमें। तो ये क्या होता है, किसके बराबर होता है, ये हमसे पूछा गया है, तो ये हमें फाइंड आउट करना है। ये होता है Y gamma D over W, gamma D over gamma W into D F C minus P W P, ये होता है रूट जोन डेप्थ क्रॉप हमें फाइंड आउट करना है। तो आपको पता है कि गामा डी क्या होता है, dry unit weight of soil, and gamma W क्या होता है, यूनिट वेट ऑफ वाटर होता है। डी हमारे पास डेप्थ ऑफ वाटर यहाँ पे गिवन है, आ, कहीं ना कहीं पे गिवन होगी यहाँ पर। एंड उसके बाद एफ सी, एफ सी क्या होता है, फील्ड कैपेसिटी होती है, होल्डिंग कैपेसिटी ये हमारे पास दी गई है। एंड पी डब्ल्यू पी ये क्या होता है, P for permanent and W for wilting point, P for point, permanent wilting point, ये होता है पी डब्ल्यू पी। तो सारी वैल्यू हमारे पास गिवन है, हम वैल्यू सारी पुटअप कर देंगे तो हमारे पास ऑटोमेटिकली आंसर जो है वो आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको ये जो परसेंटेज में वैल्यू दी गई है इसको पॉइंट में बदलना होगा। तो जीरो पॉइंट पैंतीस का पैंतीस परसेंट का जीरो पॉइंट पैंतीस बन जाएगा, पॉइंट ट्वेंटी परसेंट का जीरो पॉइंट ट्वेंटी बन जाएगा। तो ये हमने वैल्यू कन्वर्ट कर ली है। अब जो हमारे पास फॉर्मूला था उसमें हम वैल्यू को पुटअप कर देंगे। गामा डी हमारे पास ड्राई यूनिट वेट कितना है सॉइल का, बारह पॉइंट पचहत्तर दिया गया है, बारह पॉइंट पचहत्तर ओवर जो गामा डब्ल्यू था, गामा डब्ल्यू आपको पता है कि dry unit weight of water होता है, तो वाटर का यूनिट वेट आपको पता है कि 9.81 होता है, ये कॉमन वैल्यू है, फिक्स वैल्यू है। इनटू क्या था हमारे पास, डी, डी डेप्थ थी हमारे पास, डेप्थ कितनी दी गई है, zero point eight metre, point eight zero metre. Into क्या था हमारे पास, F C minus F C कितना है हमारे पास, फील्ड कैपेसिटी, फील्ड कैपेसिटी ये है, field capacity point thirty five minus permanent wilting point, ये देखिए परमानेंट विल्टिंग पॉइंट कितना है, पॉइंट ट्वेंटी। आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, सॉल्व कीजिए, हमारे पास सेंटीमीटर में आंसर दिया गया है तो हमारे पास वैसे आंसर तो जीरो पॉइंट पंद्रह आएगा, ये मीटर में वैल्यू है तो सेंटीमीटर में कन्वर्ट आपको करना है तो हमारे पास आंसर ये आ जाएगा, सेकंड इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा।
अगला देखिए, considering horizontal water pressure effect on a dam, it may be concluded that, तो the distribution diagram of water pressure is triangular in shape, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर। अगला देखिए, the determine the throat thickness, mm में हमें वैल्यू कन्वर्ट करनी है, फाइंड आउट करनी है। Throat thickness of fillet weld of size कितना है, फिल्ड वेल्ड का पाँच एम एम है। When the angle between fusion face is 90 degree, angle between fusion face 90 degree दिया गया है। फील्ड का वेल्ड का साइज पाँच एम एम है, हमें थ्रोट थिकनेस को फाइंड आउट करना है। थ्रोट थिकनेस जो होती है वो डिपेंड करती है हमारे पास, एक तो एंगल ऑफ फ्यूजन फेस पर डिपेंड करती है, दूसरा हमारे पास जो साइज़ होता है वेल्ड का, फील्ड वेल्ड का साइज़ कितना है, इन दोनों पर ये डिपेंड करती है जो थ्रोट थिकनेस होती है। तो थ्रोट थिकनेस जो होती है उसको आप टी टी यानी कि कैपिटल वाला टी और स्मॉल टी पर डिनोट करते हैं, तो is equal to K into S. S हमारे पास गिवन है size of weld, and K जो होता है एक फैक्टर होता है जिस पर हमारी ये जो डिग्री वाला एंगल होता है उसके अकॉर्डिंग के की वैल्यू आप उस टेबल से ले सकते हैं। अगर हमारे पास फ्यूजन फेस का एंगल 90 डिग्री बन रहा है तो के की वैल्यू बनेगी 0.7, क्योंकि 60 से लेकर 90 के बीच में अगर हमारा फ्यूजन फेस का एंगल बन रहा है तो उसके लिए वैल्यू 0.7 ही होती है के की वैल्यू। तो 0.7 इंटू पाँच, तीन पॉइंट पाँच एम एम हमारे पास थ्रोट थिकनेस जो है वो आ चुकी है। यही हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, in a cantilever beam, cantilever beam slope and deflection at free end is. Cantilever beam की बात हो रही है यहाँ पे, कैंटिलीवर बीम में तो स्लोप एंड डिफ्लेक्शन जो होती है एट फ्री एंड पे वो क्या होती है। अगर आप कैंटिलीवर बीम की बात करेंगे, स्लोप एंड डिफ्लेक्शन जो होती है वो मैक्सिमम होती है, लेकिन वही अगर आप फिक्स बीम की बात करेंगे तो उसके लिए फिक्स बीम, उसके लिए स्लोप एंड डिफ्लेक्शन जीरो होती है। स्लोप एंड डिफ्लेक्शन जो होती है फिक्स बीम के लिए जीरो होती है, सॉरी फिक्स बीम के लिए, फिक्स एंड के लिए, फिक्स एंड जो होता है वहाँ पर जीरो होती है, लेकिन फ्री एंड पर हमारी मैक्सिमम होती है। ये पॉइंट भी आपका इम्पोर्टेंट है। अगर हम यहाँ पे बेंडिंग मोमेंट की बात करेंगे, हमारा जो बेंडिंग मोमेंट होता है तो जो फ्री एंड होता है हमारे पास यहाँ पर जीरो होता है। Bending moment is zero at the free end, and जो मैक्सिमम होता है वो कहाँ पर होता है, फिक्स एंड पर होता है।
ये सारे पॉइंट देख लीजिए आप। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारे पास लास्ट वन क्वेश्चन है हमारी इस वीडियो का। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए। तो value of ruling gradient in plane as per हमारे IRC recommendation is. Ruling gradient की हमें वैल्यू बतानी है प्लेन के लिए कितनी होती है, प्लेन हो गया या फिर रोलिंग हो गया, प्लेन या फिर रोलिंग एक ही बात है। प्लेन एरिया के लिए रूलिंग ग्रेडिंग की वैल्यू तो वन इन थर्टी होती है भाई, वन इन थर्टी, ऑप्शन फोर हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगर आप लिमिटिंग ग्रेडियंट की बात करेंगे, यहाँ पे रूलिंग ग्रेडियंट की बात थी, अगर आप लिमिटिंग ग्रेडियंट की बात करेंगे तो उसके लिए वन इन ट्वेंटी होता है। तो ऑप्शन फोर हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।